Hello everyone, welcome to Sampurn English. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के बीच Patna university semester second major course English का official syllabus and examination pattern discuss करूंगा। आप सभी स्टूडेंट्स इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग अपना तैयारी कीजिएगा, क्योंकि ये ऑथेंटिक सिलेबस है। एक चीज़ और याद रखिएगा, ये सिलेबस न केवल पटना यूनिवर्सिटी के लिए यूज़फुल है, बल्कि पूरे बिहार के सब यूनिवर्सिटी के लिए है। जब से बिहार के अंदर चार साल का ग्रेजुएशन होना शुरू हुआ है, तब से क्या हुआ है, पूरे यूनिवर्सिटी का सेम सिलेबस हो गया है। तो आप इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग बढ़िया से तैयारी कीजिएगा, बशर्ते किसी भी यूनिवर्सिटी से क्यों ना हो। तो चलिए अब मैं आप सभी के बीच सिलेबस को बढ़िया से डिस्कस करना शुरू करते हैं। दोस्तों, semester second major course English का सिलेबस टोटल चार यूनिट में बटा हुआ है। चार अलग अलग यूनिट के अंदर सिलेबस बटा हुआ है और चारों यूनिट के अंदर एक एक चैप्टर मेंशन है, यानी कि ओवरऑल आपको चार चैप्टर पढ़ने हैं सेमेस्टर सेकेंड के लिए, Major Course English के लिए। पहला जो आपका चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम है the Iliad और इसके राइटर है होमर और ये यूनिट फर्स्ट के अंदर मेंशन है। दूसरा जो चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम है ओडिपस the king और इसके राइटर है सोफोकल्स और ये यूनिट सेकेंड के अंदर मेंशन है। तीसरा जो चैप्टर है ये है प्लेटो का the Republic book का दसवां भाग और ये यूनिट थर्ड के अंदर मेंशन है। लास्ट जो बुक आपको पढ़ना है ये है एरिस्टोटल का पोएटिक्स और एरिस्टोटल का जो पोएटिक्स है ये ढेरों चैप्टर का कलेक्शन है, जिसमें से आपको पढ़ना है चैप्टर नंबर आठ, चैप्टर नंबर सत्रह, चैप्टर नंबर तेईस एंड चैप्टर नंबर छब्बीस और ये यूनिट फोर के अंदर मेंशन है। यही चार चैप्टर आपको पढ़ना है। एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ। यूनिट फर्स्ट के अंदर जो आपका चैप्टर मेंशन है, इस चैप्टर का नाम है the Iliad और इसके राइटर हो गए होमर। ये आपका पहला चैप्टर हो गया। यूनिट सेकेंड के अंदर जो चैप्टर मेंशन है इसका नाम है ओडिपस the king और इसके राइटर है सोफोकल्स और ये आपका दूसरा चैप्टर हो गया। यूनिट थर्ड के अंदर जो चैप्टर मेंशन है ये है the Republic book का दसवां भाग और ये प्लेटो के द्वारा लिखा गया है और ये आपका तीसरा चैप्टर हो गया। लास्ट जो आपका चैप्टर है इसका नाम है पोएटिक्स, जो कि एरिस्टोटल के द्वारा लिखा गया है और पोएटिक्स जो है ये एक कलेक्शन है ढेरों बुक का, जिसमें से आपको बुक नंबर आठ, सत्रह, तेईस एंड छब्बीस पढ़ना है।
और ये आपका लास्ट चैप्टर हो गया, चैप्टर नंबर चौथा। तो ओवरऑल यही चार चैप्टर आपको पढ़ना है। आपके एग्जामिनेशन में इन्हीं चार चैप्टर से टोटल हंड्रेड मार्क्स का सवाल बनेगा, जिसमें से तीस मार्क्स का जो एग्ज़ाम है वो आपका खुद का कॉलेज लेगा। और कॉलेज किसी भी प्रकार से एग्ज़ाम ले सकता है, वो प्रैक्टिकल के बेस्ड पे भी एग्ज़ाम ले सकता है, थ्योरी बेस्ड एग्ज़ाम भी ले सकता है, या फिर वाइवा करा के भी ले सकता है। ये कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है। तो तीस मार्क्स कॉलेज का हो गया, बचा सत्तर मार्क्स। सत्तर मार्क्स का जो एग्ज़ाम है ये यूनिवर्सिटी लेगा और इसका पैटर्न पूरे बिहार के सभी यूनिवर्सिटी के लिए सेम रहेगा। ये जो सत्तर मार्क्स देख रहे हो, यहाँ से तीन प्रकार का क्वेश्चन बनेगा। पहला प्रकार का जो क्वेश्चन बनेगा इसका नाम है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंपलसरी रहेंगे, यानी बनाना ही होगा। एग्जाम में टोटल दस ऑब्जेक्टिव सवाल आएंगे। एक सवाल दो मार्क्स का होगा तो दस सवाल बीस मार्क्स का हो जाएगा, और ये कंपलसरी होगा, आपको बनाना ही होगा। दूसरा प्रकार का जो क्वेश्चन आएगा ये रहेगा शॉर्ट क्वेश्चन। शॉर्ट क्वेश्चन में क्या होगा, एग्जाम में टोटल छः सवाल आएंगे, आपको चार का जवाब देना होगा। एक सवाल रहेगा पाँच मार्क्स का, तो चार सवाल हो जाएगा बीस मार्क्स का। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन हो गया। तीसरे प्रकार का जो क्वेश्चन आएगा वो रहेगा लॉन्ग क्वेश्चन। लॉन्ग क्वेश्चन में टोटल पाँच सवाल बनेंगे आपके पेपर में। पाँच में से आपको तीन का जवाब देना होगा। एक सवाल होगा दस मार्क्स का, तो तीन सवाल हो जाएगा तीस मार्क्स का, यानी कि बीस मार्क्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और बीस मार्क्स का शॉर्ट क्वेश्चन, तो चालीस मार्क्स, और तीस मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन यानी सत्तर मार्क्स। तो सत्तर मार्क्स हो गया। सत्तर मार्क्स का ही एग्जाम आपका बोर्ड लेगा, आपका यूनिवर्सिटी लेगा। बचा तीस मार्क्स, तो उसका एग्जाम आपका खुद का कॉलेज लेगा। लास्ट में बतला दूं दोस्तों, फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर के लास्ट सेमेस्टर तक हम लोग बैच अवेलेबल कराते हैं स्टूडेंट्स को। बढ़िया से हम लोग बैच को कंटिन्यू करते हैं। चैप्टर वाइज मैं आपको वीडियोस अवेलेबल कराऊंगा, चैप्टर वाइज मैं आपको नोट्स शेयर करूंगा। नोट्स में तीनों प्रकार का क्वेश्चन आंसर होगा, objective question answer, short question answer and long question answer. किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट आएगा तो आप डायरेक्ट मुझे कॉल के माध्यम से अपना डाउट शेयर कर पाओगे और सारा एक्टिविटी एक व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से चलेगी। एक छोटा सा आपको अमाउंट पे करना होगा, उसके बाद मैं आपको अपने पेड ऑनलाइन बैच में ऐड करूंगा और वहाँ पे सारा एक्टिविटी होगा। आपको कहीं से कुछ नहीं लेना है, ना तो गेस पेपर लेना है, ना क्वेश्चन बैंक लेना है, ना सिलेबस लेना है और ना ही ट्यूशन लेना है। मैं आपको सारा बढ़िया से कवर करवा दूंगा। ऑनलाइन बैच के माध्यम से ये सारा कुछ डील होगी। तो आप में से जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो हमारे साथ जुड़िए और घर बैठे बढ़िया से तैयारी कीजिए। रेगुलर आप मुझे एक घंटा दे देना, आपका जो Major Course English है वो बढ़िया से कवर हो जाएगा, और वो भी शॉर्ट टाइम में, क्योंकि सिलेबस छोटा है। तो आप में से जो भी स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो हमें व्हाट्सअप मैसेज या फिर इवनिंग में कॉल कीजिएगा। अपना सेशन और यूनिवर्सिटी का नाम जरूर मेंशन कर दीजिएगा। Thank you so much everyone.